इसके पहले के वीडियो में जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिशन में दिया जा रहा है आपने देखा कि समीक्षा अधिकारी की तयारी करते समय हमें किन किन बिंदू उपर फोकस ड़ाना चाहिए और इसकी तयारी के लिए हमने 2016 का सामान अध्यन का प्रस्पत्र उठाय है और जिसमें हम लोग 50 प्रस्णों को हल कर चुके हैं और साथी साथ हमने उसमें इस बात पे भी चर्चा की कि किस तरीके से प्रस्ण पूछे जाते हैं और बरतमान परिशा के तयारी करते समय हमें अपने नोट्स में किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए तो प्रिकित में से किस राज्य में 2011 की जनगर्णा के अनुसार 10 लाखी प्लस के नगरी समू नहीं हैं फ्रेंट्स मने आपसे पहले भी बताया कि 2011 की जनगर्णा भले ही लगबग पुरानी हो चुकी है कोई मिला के 6-7 साल लेकिन फिर भी बरतमान में जो भी परिशाएं हो रह आते हैं इसलिए आप लोग परिच्छा की त्यारी में जनगर्णा से सम्मदी दिन्दों को ध्यान में रखिएगा मसीगरी एक बहुत अच्छा विस्लेस्टन के साथ एक वीडियो अप्लोड करने वाला हूं तो प्रस्न देखिए पूशा जा रहा है कि कि किस राज्य में 2011 111 के जनगर्णा के अनुसार 10 लाकी प्लस के नगरी समू नहीं है तो इसका उत्तर होगा ओडिसा ठीक है अचली हम देखते हैं अब अगले प्रस्न को अगला जो प्रस्न है फ्रेंड्स वो है 2016 में घोसित संपोषडी विकास लक्ष सुचकांग में भारत का अस्थान कौन सा है इसका जबाब होगा 110 वा जुलाई 2016 तक युनुसकों ने भारत में कितने भी सुधरोवर अस्थल अजसूचित किये हैं तो अगर देखा जाये तो कुल मिला के हैं 35 ठीक है अगला कुश्चन दिसंबर 2016 में मेक इन इंडिया सम्मेलन प्रस्तावी थे हैं अब वर्दमान में जो परिच्छा होने जा रही है ये 2018 में होने जा रही है 2016 में परिच्छा होई थी आरो ए आरो की 2017 गैब हुआ था उसमें परिच्छा नहीं हुई थी अब जो परिच्छा हो रही है ये 2018 में हो रही हाला कि परिच्छा का नाम 2017 ही दिया गया है लेकिन आपको जितने भी कांफ्रेंसे हो रहे है 2016 से लेके 2017 और 2018 में खास तोर से वे सम्मेलन जिसमें भारत सरकार ने हिस्सा लिया है इसके बारे में एक नोट साको तयार कर लेना चाहिए जैसे कि 2016 में मेक इन इंडिया सम्मेलन जो हुआ था वो कहां पर हुआ था तो इसका जबाब है भूनिस्वर में नई दिल्ली ये औप्शन B सही है लेकिन 2017 की अगर आप बात करें तो 2017 में जो मेक इन इंडिया का सम्मेलन हुआ था वो कहां पर हुआ था वो हुआ था तक में ये बाद भी आपको ध्यान में रखनी होगी इस तरीके से जितने भी सम्मेलन है उसको आप अवस्ती ध्यान में रखें एक एक प्रस नहीं बहुत कीमती है कंपटिशन बहुत टफ है सितंबर 2016 में निमलिखित में से किन सांसदों ने पाकिस्तान स्टेट इस्पांसर आफ टेरिरिज्म डेजिगनेशन एक्ट यच आर 6069 सिर्शक बिल पेस किया तो इसका जबाब है टेट पो एवं डाना रोरा बाखर बरतमान में ये प्रासंगीक तो नहीं है लेकिन फिर भी आपको ध्यान में रखना चीए कि बरतमान में कौन-कौन से अंतराश्टी घटना है इस तरीके से हैं जो पूरी दुनिया को प्रभावित करती हैं देखें जब भी आप अकबार पढ़िये तो खासतोर से आप उन बिंदूओं को अवस्ती ध्यान में रखिये जिससे हमारे अंतराश्टी जो संबंध है विदेश संबंध है या दक्षिन एसिया पर उसका कोई गंभीर प्रभाव पढ़ता है भले ही वा घटना भारत से कह भले हो रही हो ठीक है अगबार कैसे बढ़ा जाता है इसके बारे में हमने एक वीडियो बनाया है अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिशन में आपको मिल जाएगा 11 सितंबर 2016 को सयुक्त राष्ट महासभा के अध्यक्षन निमलिखित में से किसे सम्मंदित स्वास समस्याओं पर एक उच अस्तरी बैठक आहूत की तो उस समय प्रतिसुक्ष्व जीवी प्रतिरोत पर एक उच अस्तरी बैठक गुलाई गे थी 11 सितंबर 2016 को यह उन्यों सेंटराज महासभा के अध्यक्ष के द्वारा नेक्स्ट यह करेंट अफेस का सवाल था अगला देखिए उत्तर प्रतेश के निमलिखित में से किस मंडल में प्रतम समाजवादी अभिनों बिद्याले खोला गया है जवाब है इराहाबाद ठीक है तो बरतमान में करेंट अफेस से भी सवाल पूछे जाएंगे यह तत्काली प्रस्ट में थे जो कि उसमें पूछे गए थे भारती सेना ने पीयोके के आतंकवादियों के विरुद सर्चिकल स्ट्राइक किया था यह प्रस्ट बहुत सारे परिच्वा में रिपीट हुआ संग वित्यमंत्री अरुण जेटली ने अक्टूबर 2016 में यह घोसित किया कि आए घोषडा योजना IDS 2016 के अंतरगत 30 सितंबर 2016 तक घोषड काला धन कितना है तो उस समय 65,250 करोन रुपए यह काला धन घोषड हुआ था तो आप्शन D आपका सही है चलिए देखते हैं अब हम लोग अगले प्रस्ट को पैरालंपिक के इतिहास में पहली बार रियो पैरालंपिक के 2016 में किस खेल असपरधा में भाग लेने के बाद दो भारती एक साथ पोडियम पर खड़े हुए तो जवाब होगा उची कूद ठीक है अगला देखते हैं खेल कूद से संबंधित प्रस्टों को भी जो मधपूर खेल हैं उसे संबंधित नोट्स भी आप बनाते हुए आगे बढ़िये समय कम है मेहनत आपको अधिक करने होगी 29 अगस्त 2016 को यल इम ओ ए यल इम ओ ए किन दो देशों के मध्य हस्ताक्षित हुआ था जवाब है भारतव यू यस से यानि की स्वेक्त राज अमेरिका नीली नील ब्लू नाइल नदी निम लिकित में से किस जील से निकलती है जवाब होगा आपका ताना जील ताना जील कहाँ पर है इथियोपिया में है ये भी आपको याद रखना चाहिए इथियोपिया निम लिकित में से कौन सही सुमेलित नहीं है तो ये भी ध्यान रखि कि कौन सा से समिली नहीं है तो इसमें जो होगा देखिए हूस्टन टैक्सस में है सही है इस पैरोज पॉइंट मेरी लेंड में नियू औरलियंस लुजियाना में जबकि कैम्डन जो है ये न्यू जर्सी में है ठीक है इस तरीके से आपका option D सही उत्तर होगा निम्लिकित सागरों का पस्चिम से पूर्व सही क्रम आपको बताना था तो सही क्रम था option C भूमद्य सागर काला सागर कैस्पियन सागर और अराल सागर तो जब भी आप किसी भी बिदेश के बारे में सोचें किसी भी बिदेश के बारे में आप जैसे सागरों के बारे में आपको एटलस आपके सामने रखना होगा और आप एक गंबीर अध्यान करती है आगे बढ़ें खास दोर से विश्वमान चीतर को थोड़ा ध्यान से देखिए जैसे ही कोई सम्मधित प्रस्ना आए उस अस्थान को खूजने का आप प्रयास अवस्य करें इससे आपका भूग प्रभावित होती है और उसके पाद एक सूची दीगें जिसमें आपको मिलान करना है कि A का कौन सा आपसन सही है यहाँ अगर आप देखें तो लीना नदी है जो कि आर्कटिक महासागर में प्रभावित होती है आमूर प्रसांत महासागर टिगरिस प्रसांत फारस की खाड माही और अपसागर से सम्मदी थे तो फिर आपको सही उत्तर का चुनाव करना है जो कि A था अगस्त 2016 में चीन ने मिसियस उपनाम एक प्रडाली बिक्सित की थी जो कि क्या थी तो वो एक क्वांटम उपगर असंचार प्रडाली है यानि कि दक्षिन एसिया में जो भी महत् बश्कार हुए हैं उनकी सुचना भी आपको रखनी होगी जब भी कोई समाचार पत्र पढ़िए आप तो खास तो से बीदेशों से सम्मंदीत इस तरीके के प्रशनों पर आप थोड़ा फोकस रहिए और कोशिस कीजिए कि कम सकम एक समय आप रेडियों में से सुने यानि क का ऑप्शन ए आपका सही है जनसंख्या ब्रिद्धी के सुरूप को एक दीर काला वधी में घटित क्रमिक परिवरतन को कहते हैं जनांकी संक्रमण ठीक है करीबाबाद कहान इस इस्थित है तो ये जामबेजी नदी पर इस्थित है भारती बन सरवेक्षण के रिपोर्ट क जबाब होगा मिजोरम कोईला मंत्राले के रिपोर्ट के अंसार 1 अप्रेल 2014 को निम्लिकित राज्यों के प्रमाडित कोईला भंडार के दिश्टी से सही और रोही क्रम और रोही क्रम वो होता है जिसमें छोटे से बड़े को अरेंज किया जाता है और रोही क्रम में बड़ फिर छत्तिसगर फिर ओडिसा फिर मध्यप्रदेश इस तरीके से निल्ली के कदरों पर विचार कीजिए प्राकृतिक साधन वे होते हैं जो किसी छेतर में इस्थित हैं तता भविश्य में भी प्रियोग में लाए जा सकते हैं करेक्ट किसी वास्तविक प्राकृति संसाधन का अभिकास प्रद्योग की एवं उत्पादन लागात पर निर्भर होता है गलत कोई भी जो प्राकृति संसाधन होता है वो स्वयंग से बिक्सित होता है किसी वास्तविक प्राकृति संसाधन का अभिकास तो इसमें से आपका क्या होगा ए सही है किन्तु आर गलत होगा अपनी पुस्तक इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल जोगरफी में जेई स्पेंसर एवन डेबलू यल्ड टामस ने बिश्व को कितने सांसेकरितिक बिश्व में विभाजित किया है जवाब है इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल जोगरफी एक बुक है जो की 1973 में प्रकासित हुई थी चलिए अगला पस्त देखते हैं बिश्व में कौन जैविक संसाधन नहीं है जैविक संसाधन वे संसाधन होते हैं जो की उरजा के लिए प्रयोग में लाया जाते हैं तो इसमें सुद्ध जल ये जैविक संसाधन नहीं है इसके अतरिक्त कोईला पेट्रोलियम और जो मचली होती है ये भी जीव है और ये भी जैविक संसाधन में आती है राश्ट्री बननीत 1952 के अनुसार निमलिखित में से कौन सा बन का संवर्ग नहीं है तो इसमें जो राश्ट्री उद्ध्यान होते हैं उनकी गड़ना बनों में नहीं की जाती है उसके लावा राश्ट्री बन, सनक्षित बन और ग्राम बन ये बन समवन्ग में आते हैं परेवरान मंत्राले तोरा जारी किये गे इंडियन स्टेट आफ फारेश्ट रिपोर्ट 2015 के अंसार भारत के पूरे भगोली छेत्र का कितना प्रतिस्यत छेत्र बनों और पेड़ों से आच्छादी थे तो जवाब है आपका 24.1 प्रतिस्यत फ्रेंड्स सच जलवायों के लिए ये माना जाता है कि किसी भी छेत्र का कम से कम 29 प्रतिस जो छेत्र हो वो बनों से ढगा हुआ होना चाहिए इस तरीके से ये भी छेत्रफल थोड़ा सा कम है अनुपात में देखा जाए तो निर्डिकित राश्टी उद्ध्यानों सरुथम से सबसे बात के कालकरम के अंसार ब्यवस्तित कीजिए और पार्क के नीचे दियेगे कूट से सही उत्तर चुनिए सवाल को जब भी आया आपके सामने उसको ध्यान से और धहर रखना आप सीखिए तो इसमें दिया गया है राश्टी उद्ध्यानों में से सबसे बात के कालकरम के अंसार ब्यवस्तित कीजिए और पार्क के नीचे दियेगे कूट में से सही उत्तर चुनिए तो अगर आप इसको देखें तो मैं आपको बता देता हूँ साइलेंट वैली ये 1847 में इसकी खोज की गई थी ये प्राकरतिक वैली है जिम कारबेट पार्क ये 1936 में अस्थापित किया गया काजी रंगा ये काजी रंगा 1905 में अस्थापित हुआ था और कानहा नेशनल पार्क 1935 में अस्थापित किया गया था अगर इस आधार पे आप देखें तो आपका option D सही माना जाएगा ठीक है चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं UP में 2021 की भारत की जनगर्णा के अनुसार साक्षर्ता दर कितनी है तो इसका सही जबाब है 67.68% ठीक है अगला question देखिए भारत के समस्त राज्यों के छित्रफल के अनुसार उत्तर प्रदेश का अस्थान क्या है तो देखिए इसमें जो options दिये गए हैं उसके अनुसार चोथा बिकल्ब सही होना चाहिए लेकिन अगर आप छित्रफल के अनुसार देखें तो सबसे बड़ा जो राज्य है वो है भारत में राजस्थान, राजस्थान के बाद फिर इसका अस्थान आता है मद्यप्रदेश का, उसके बाद महारास्थ का, फिर आंद्यप्रदेश और तब यूपी का अस्थान है यानि कि वास्तों में अगर देखा जाए तो ये पांचमें अस्थान पर आता है लेकिन इसमें कोई भी विकल्व सही नहीं था, इसलिए चौथे को हम सही मान लेते हैं किस वर्स भारत यंदू नाट अकादमी के अस्थापना हुई तो भारत यंदू नाट अकादमी के अस्थापना हुई थी 1975 में Next किस अस्थान को सितार और सुर बहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है तो यह होगा इटावा कौन सही सुमेलित नहीं है अगला क्वेश्चन है नहीं है इस पर थोड़ा फोकस करिए तो दहान के परजाती है इसे ग्यहूं कहा जाता है अरहर की परजाती है पारस मटर की परजाती है प्रकास लेकिन ग्यहूं की परजाती सुस्समराट नहीं है मार मिर्दा कहां पाई जाती है तो मार मिर्दा जहांसी में पाई जाती है अगला सवाल है A का भाई B है B की पत्नी C है E A की बेटी D B का पुत्र F E का भाई है G D की बहन है तो A और G में क्या संबंद है तो इस तरीके से संबंधों से संबंधी प्रस भी पुशे जाते हैं और इसका सही जवाब होगा चाचा लगेगा उसका वो ठीक है चलिए अगला कोशन देखिए अगला कोशन ने निमलिखित में से की सस्थान पर मुडिया पूडिमा मेला का आयोजन किया जाता है बरतमान में उत्तर प्रदेश में जो भी प्रसित मेले हैं जैसे इलहाबाद का कुम्भ लगने जा रहा है तो इलहाबाद का यह कौन सा कुम्भ है इसकी विशेस्ता क्या है इस पे विध्यान रखिएगा क्योंकि जो भी बरतमान में घटना है उत्तर प्रदेश में चर्चित अलिगड, फिरोजाबाद, मुरदाबाद और टांडा तो आपको पता है कि अलिगड़ी लाक फिरोजाबाद में क्या बनता है पीतल के बरतन फिरोजाबाद की चूडियां मुरदाबाद में पीतल के बरतन और टांडा में बिद्दुत करगा के उत्पाद किसका जन्म आगरा में हुआ था तो गालिप का जन्म हुआ था अगला कुश्चन किस नगर में राज की ललित कला अकादमी उत्तरपदेश अवस्थित है जवाब है लखनौँ next किसने संभू महाराज को हिंदुतानी सास्ती संगीत की सिक्षा दी रहेमुद्दिन खान ने दी थी नहीं ये जवाब गलत है सही जवाब होगा अब्दुलकरीम खान ठीक है निवर्खित पर से कौन परंबीर चक्र विजेता नहीं है तो परंबीर चक्र विजेता इसमें से नीरज कुमार ची ने बाकी सबको परंबी चक्र मिल चुका है कौन उत्तर प्रदेश की प्रथा महिला मुखी मंत्री थी तो सुजेता के प्लानी थी आपको पता ही है कौन सही सुमेलित नहीं है यह आपको बताना है तो इसमें से सही सुमेलित कौन सा नहीं है तो इसमें जबाब क्या होगा आपका ए नकासिता कार्सिल के लखीप को खीरी सही सुमेलित नहीं है जबकि खुर्जा, मृतिकासिल, मेरट खेलकुत के सामान और जल इसर इसमें ढलमा घंटिया बनाई जाती है हम लोग देखते हैं अब अगले लिखित में से कौन सही सुमेलित है कौन सही सुमेलित है मतलब इसमें से देखें सिर्फ एक विकल्प सही है और विकल्प है C, बाइपूलर जंसन ट्रांजिक्सर यह रेक्टिफियर के तौर पे यानि कि दिष्टकारी की रूप में प्रयोग होता है इस्ट्रेटे लाइट क्या है तो अधिक उचाई पर समताप मंडल में अस्थापित वाइपेत जो होता है वो इस्ट्रेटे लाइट कहा जाता है अगला देखिए नावकी सलने रेक्टरों के विशे में निमरिखित कत्रों पर बिचार कीजिए देखिए ये सामान ने भी ज्यान है और प्रस्ण कितने सामान है खुद ही आप देखिए वे भारी नावकों के विखंडर के सिधान पर कारे करते हैं ये गलत होगा साधारत्यां उनकी टोक मार्क डिजाइन उटी है वे बहुत अधिक तापकरम पर कारे करते हैं यानि ये बिकल्ब दो और तीन सही हैं इसमें अगरा देखिए कौन ट्रांजिस्टर का एक महत्तपूर भाग है तो जर्मेनियम ये ट्रांजिस्टर का एक महत्तपूर भाग है हलके रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरिता दी जाती है क्योंकि हलके रंग उसमा को कम औसोसित करते हैं दोनों ही सही है इसलिए इसका विकल्ब ए सही है ए और आर दोनों सही आर एक का सही असपस्टी करण है ठीक है अगला पस देखिए किसका उपयोग विसफोटक के रूप में किया जाता है तो ग्लिस्राल का उपयोग होता है विसफोटक के रूप में अगला क्वेशन किसका उपयोग दियासलाई के निर्मार में किया जाता है तो दियासलाई निर्मार में लाल फासपुरस कौपयोग होता है कौन सही सुमेलित नहीं है मतलब कि बाकी सब सही सुमेलित है स्वप्रतिरक्षित रोग है संधिबाद संधिसोत पामा रोग चिचडी से मांसिक रोग मनो बिदलता अनुबंसिक रोग छह रोग नहीं है साप के जरीले विजदन्त होते है रोपांदरीत होते है किसके जंबिका दंति आनि की जीव जो होती है वो दाद के रोप में दाद के रोप में परिवर्टी तो जाती है हाला कि ऐसा होता नहीं है यह सिर्फ कहा जाता है जिससे ये माना जाता है कि जो कैक्टस के काटे होते हैं वो पत्तियों का जो पांतरन होते हैं लेकिन मूल रूप में ऐसा नहीं होता साइंस जो करता है उसे में मानना पड़ता है मच्छरों के बारे में लिखित कत्रों पर बिचार कीजिए केवल नर रक्त चूशते हैं केवल मादा रक्त चूशती है मादा पौधों का रस चूशती है मादा की अपिक्षा नर के डैने बड़े होते हैं नर की अपिक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं तो इसमें से केवल तीन और पांच ये दो सही माने जा सकते हैं कि नर के पेक्षा मादा के डेने बड़े होते हैं और मादा पौधों का रस चूसती है केवल मादा रक्त चूसती है हला कि मादा रक्त चूसती है लेकिन केवल नहीं नर भी रक्त चूसती है जीवों का क्योंकि उसे बच्चे देने होते हैं सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचीयों के अंत में देगे कूट का उप्योग करके सही उत्तर दीजिए हड्यों में उपस्थित योगिक, सिर्का में उपस्थित अम्ल, दूद का खटा होना, फलों का पकना इसमें से आपको क्या करना था, मैच कराना है तो एक का फोर्स ही होगा, ठीक है हड्यों में उपस्थित योगिक, कैल्सियम फास्पेट होता है उसके बाद सिर्का में उपस्थित अमल जो होता है वो होता है एसिटिक एसिड ठीक है उसके बाद दूद का खटा होना इसका कारण है लैक्टिक एसिड फलों का पकना एथिलीन इस तरीके से सारे बिकल में निमाइच किए अब आप चुन के उसका उत्तर दे दीजिएगा अगला बस देखिए निम्लिकी कत्रों पर बिचार किजिए कसकुटा अमर बेल परजीवी आवरित बीजी का एक उधारण है यह पोसी पोधों की पत्तियों से अपना पोसन प्राप्त करता है पोसी और पर पोसी यह दो तरीके के पोधे होते हैं पोसी का अर्थ होता है वे पोधे जो अपना भोजन स्वेंग बनाते हैं और पर पोसी वो पैथे होते हैं जो भोजन के लिए उनको रेडिमेट भोजन चाहिए वो भोजन के लिए पोसी पोधों पर डिपेंड करते हैं तो इसमें से A और R दोनों को सही बताया जा रहा है और R A का सही बिकल्ब होना चीए अगला कुछिन देखिए सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा सूचीयों के नीचे देखे के कूट से सही उत्तर चुनिए राष्टी परवन अभियांतर की अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर इस्तित है तो ये इस्तित है नागपुर में ठीक है उसके बाद देखिए केंदरी खाद प्रदो की अनुसंधान संस्थान ये उपस्ति ए है मैसूर में केंदरी आलू अनुसंधान संस्थान तो इसका जबाब होगा सिमला में है केंदरी तबाकू अनुसंधान संस्थान ये राजा मुंद्री में इस्तीत है इस तरहें इसके आपको match कराना है अगला question देखिए कौन सही रूब से सुमेलित नहीं है यानि कि कौन सा तो इसमें घटपांडी पर जिवी आवरित दीजी तो यही सही रुप से सुमेलित नहीं है D आपका सही उत्तर होगा कौन सा जोग में सही सुमेलित नहीं है फिर वही चीज है तो इसमें आप मैं आपको बता दू बिटामीन A की कमी से रतोधी होता है B3 की कमी से पेलागरा रोग होता है विटामिन D की कमी से हड्डियों की रोग होते है वड़ांता नहीं होती है वड़ांता एक अनवंसिक रोग है फॉलिक एसिड की कमी से रक्ताल्पता यानि की रक्त की कमी यानि की एनेमिया रोग हो जाता है ठीक है उसके बाद देखते हैं सासकों में से किसके लिए एका रामर प्रुक्त हुआ है तो इसका जवाब होगा आपसंसी गौतमी पुत्र साथ करनडी अगला देखिए किसका सिखर दरविण सेली में बना हुआ है तो इसमें जो ग्वालियर का तेली मंदिर है इसका सिखर दरविणियन सेली में बना हुआ है इस मंदिर की उचाई है सौफिट ठीक है और इसकी जो छत दरविणियन सेली में लेकिन नकासी जो है और जो मुर्तियां है वो उत्तर भारती सेली में बनाई गई है इस तरीके से ये दो सहलियों का एक समिस्त्रण है बुद्धुद्वारा रुपांदरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था जैन धर्म और बौध धर्म बहुत इंपोर्डेंट है दोनों धर्मों से कभी कभी एक दो तीन प्रस पुछे आते हैं इसलिए दोनों धर्मों के बारे प्रवासा गहन अध्यन जरूरी होगा तो सुभध वब्यक्ति था अंतिम जिसे बुद्धुद्वारा अंतिम बार जो बौध धर्म की दिक्षा दी गई थी समुध गुप्ति के प्रयाग प्रसस्ति वाले अस्तम पर लिन्विक्त में से किसका लेख मिलता है तो डारा सिको का लेख मिलता है अगला देखते हैं राजबंस और सिकों की धातुएं इनका आपको क्या करना है सही सुमेलित नहीं है कुछा सही सुमेलित नहीं है कुछाण स्वण एमंग ताम्र गुप्त स्वण एमंग रजद सात्वाहन स्वण नहीं कल्चुरी स्वण रजद एमंग ताम्र इस तेकर से आपसंस C आपका जबाब होगा किस परिवार ने सरप्रतम अकबर के साथ बैवाही संबंद अस्थापित किये थे मदब किस राजपूत परिवार ने तो कच्वाहा राजपूतों ने सबसे पहले अकबर के साथ बैवाही संबंद अस्थापित किये थे कौन जी इलतुत मिसके राजकाल में सल्तरनत की राजदानी थी जबाब होगा D, दिल्ली कौन सा बर्ड फ्लू का कारक है तो H5, N1 ठीक है अगले अगला पस देखिए कौन राजा मुहमत गोरी द्वारा चंदावर की युद में पराजित किया गया था तो option B, जैचंद हलांकि 1192 में तराइन का पहला युद हुआ पितिविराज चंदावान ने हरा दिया था अगले साल Souls B, 112 में तराइन का दूसरा युद हुआ इस युद में पितिविराज चंदावान मारा गया और दिल्ली पर जो कबजा हो गया था मुहमत गोरी का कहा जाता है कि जैचंद ने ही मुहम्मद गोरी को आमंत्रित किया था आकरमण करने के लिए प्रतिविराज चोवान पर क्योंकि प्रतिविराज चोवान ने जैचंद की पुत्री सहुगता से जबरदस्ति बिवा कर लिया था लेकिन मुहम्मद गोरी जो था उसने 1194 बे में फिर से आक्रमन किया और चंदावर के युद्ध में जैचंद ही मारा गया तो दुस्मन को आमंतित करने वाला और गदारी करने वाला व्यक्तिवी कभी सुरचित नहीं रहता है इतिहास इसका गवा है किसका मगबरा भारत से बाहर इस्थित है तो जहांगीर का मगबरा भारत से बाहर इस्थित है और बरतमान में ये कहां पर है तो आप देख रहे हैं कि जब इस तरीके का कोई भी प्लस पुछा जाता है तो एक साथ बहुत सारे प्लस्नाप को मैच कराने के लिए दे दिये जाते हैं ठीक है तो इसमें जो था इसमें बिकल्प A आपको सही मना जाएगा Hawkins 1615-1619 Thomas Rowe Manucci Rockfish ठीक है अगला देखते हैं 1857 के बिद्रोग के दौरान बहादूर सा ने किसे सहाबे आलम बहादूर का खिताब दिया था अजिम उल्ला को option A सही होगा फिर आगया सूची एक और सूची दो के साथ समेलित कीजिए पांडी चेरी, गोवा, ट्रावन कोर और सद्रास इसको आपको मैच कराना है तो चलिए मैच कराते हैं पांडी चेरी को फ्रेंच से गोवा, पुर्तगीज, ट्रावन कोर, डेन, सद्रास, ओविसली डच ठीक है, चलिए अगला कोशन देखते हैं, किसने महा भारत का फार्सी में अनुबात किया था, तो अब्दुल कादिर बदायूनी ने किया था अगला कोशन देखिए, अस्रम के सरप्रतम चाय कमपनी के स्थापना अठारा सो सैंटिस में हुई, नेक्स्ट निम्लिकित बिउरण पर विचार कीजिए, अठारा सो तिरपन में जन में ये पस्चिम भारत के पार्सी थे, ये इंडियन इस्पेक्टेटर तथा वायस आफ इंडिया के संपातक थे, ये एक समा सुधारक थे, और सम्मत आयो अधनियम अठारा सो इक्यान बे के पक्ष में प्रामुक्ष संघस करता थे, तो देखिए इसमें से बहुत सारे पॉइंट्स हैं, जिसके आधार पे आप लिएगे बिकल्पो में से व्यक्ति के बाइन चेहन कर सकते हैं, जिसे वायस आफ इंडिया के संपातक कौन थे, तो दादा भ अठारा सी कांग्रेस का, दूसरे गोल में समेलन 1132 में भाग लेना अंतर नहीं था, तो इसमें ए गलत है किन्तु आर सही है, ठीक है, पहला सही है, मनलब गलत और दूसरा सही है, नेक्स्ट, आगया सूची और उसको मिलान करने के लिए, ठीक है, नाना सहाब, नावाब हाम पर से संबंद इते, ठीक है, नवाब हामिद अली खान, इनका संबंद दिल्ली से है, मौलबी हमूद उलाह, इनका संबंद कहां से है, लखनव से, मनी राम दीवान का संबंद असम से, ठीक है, चले अब हम लोग देखते हैं, अच्छा, तो friends, यह था last question, अब आपने देखा, इस वीडियो के माध्यम से, हमने प्रस्नों को देखा, और खास्तों से यह भी देखा कि, प्रस्न किस तरीके से पुशे जाते हैं, और study करते समय, आपको किन-किन points पर focus रहना होगा, यह video definitely आपको study करने में बहुत ज्यादा help देगा, आपको focus रहने में बहुत मदद करेगा, friends, मेरी एक बात आप हमेशा याद रखना, कि कठिन परिस्त्रम का कोई विकल्प नहीं है, दुनिया में कोई साड कट नहीं है, जो आपको सफलता दिला दे, क्योंकि दूसरों के भरोसे तो कभी भी सफलता मिल नहीं सकती, आपको स्वयंग प्रयास करना होगा, इस समय पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं, पूरी दुनिया में कोई ऐसी कोचिंग नहीं है, जो किसी को IAS या PCS बना दे, हर आदमी जो सफलता प्रात करता है बड़ी परिक्चाओं में, उसमें उसका जो निजी रूप से प्रयास हो कहते हैं, सिस अगर चाहे, जब गुरू की तलास करे, तो गुरू उपस्थित हो जाता है, यानि कि आप जो कुछ भी खोजेंगे, आपको अवसी वो प्राप्त हो जाएगा, गुरू की तलास है, गुरू भी उपस्थित होगा, तो इसलिए सारे चिंता प्रभू पे छोड आईये मत, उसमें को छोटे-छोटे खंडों में बाटिए और पढ़ाय सुरू कर दिजिए, सफलता आपकी है, तो इनी सब्दों के साथ, आज के वीडियो को मैं विराम देता हूँ, वीडियो कैसा लगा आपको, आपके फीडबेक का में जार रहता है, कृप्या वीडियो तक इसे सेर करके पहुचा दीजिएगा, बस हमारा प्रयास सफल हो जाएगा और आपकी सफलता भी निश्चित, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए आग्या दीजिए, नमस्कार, जैहिन, जैभारत